पहले क्वेश्चन थर्टीन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन थर्टीन में क्या कहता है सर? क्वेश्चन थर्टीन में कहता है फ्रॉम द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन, ध्यान दीजिएगा कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है और इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए, कहता है provide M N O limited required to calculate weighted average cost of capital. और एक चीज और देखो, यहाँ पे ना छोटा सा के ओ लिखा हुआ है, के ओ, तो के ओ का मतलब होता है हमारा डब्ल्यू ए सी सी। कई बार एग्जामिनर बोल देगा फाइंड के ओ, के ओ का मतलब होता है K for cost, O for overall, तो इसलिए इसका होता है कॉस्ट ऑफ ओवरऑल कैपिटल, तो इसको के ओ भी बोल देते हैं। देखो वहां लिखा हुआ भी है। यूजिंग मार्केट वैल्यू कहता है कि weighted average cost of capital निकालना है using market value, weighted present the book value of the आपके सामने है, यानी मार्केट वैल्यू से निकालना है। और यहाँ पे डिबेंचर है, प्रेफरेंस शेयर है, इक्विटी है, रिटेन अर्निंग है। तो सर मार्केट वैल्यू से आपको पता है रिटेन अर्निंग का तो कोई रोल ही नहीं रहेगा। लास्ट क्लास में सिखाया था कि जब मार्केट वैल्यू आता है तो रिटेन अर्निंग खत्म। कहता है all these security traded, traded मतलब कितने का है कैपिटल मार्केट में, रिसेंट प्राइस आर, debenture 110, preference share 120, equity share 22, anticipated external financial opportunities क्या है। कहता है कि जो हमारा 100% डिबेंचर है रिडीमेबल 20 ईयर बाद होगा, 8% कूपन रेट है। कूपन रेट का मतलब ना देखो डिबेंचर यहाँ पे है नहीं रेट, तो ये 8% रेट है, तो जो इंटरेस्ट रेट होता है ना उसको हम कूपन रेट भी बोल देते हैं, ठीक है। Coupon rate, 4% flotation cost और सेल्स प्राइस है हमारा 100 का। अगर हम बेचे तो कितने का बिकेगा, 100 का। हालांकि डिबेंचर कॉटेड 110 का है, लेकिन सेलिंग प्राइस कितने का है, 100 रुपए का। प्रेफरेंस शेयर कहता है रिडीमेबल 15 साल, ठीक है सर। 10% डिविडेंड है उसके आगे है, और 5% फ्लोटेशन कॉस्ट है, और सेलिंग प्राइस कितने का है, ये भी 100 का है। Equity share 2 per share flotation cost और सेलिंग प्राइस 22 रुपए। कहता है in addition the dividend expected to be equity share holder year end 2 rupees per share, expected यानी डी वन है ये sir. Anticipated growth rate 5% जी आ गया है। And company has to participate paying all the earning dividend. Company बोलती है कि apply all its earning its dividend, the corporate tax rate 30%। तो क्वेश्चन मान के चलो आप सिंपल है, हम अगेन जो पहले करते थे वही कर लेते हैं।
ठीक है, सबसे पहले लिख लेते हैं सोर्स। सोर्स के बाद हमारा आ जाएगा अमाउंट, कॉस्ट, प्रोडक्ट। सबसे पहले equity share capital. Sir equity share capital देखो ना, दस रुपए का एक शेयर है और बीस लाख है, तो यानी हमारा शेयर होगा दो लाख का। दस रुपए का एक शेयर है, बीस लाख है, तो कितने शेयर होंगे हमारे? दो लाख इंटू में दस करोगे तो बीस लाख होगा। तो सर यहाँ पे लिखते हैं दो लाख और इसको मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि डब्ल्यू ए सी सी है यूजिंग मार्केट प्राइस। तो सर मल्टीप्लाई मार्केट में क्या रेट है सर? देखो मार्केट के अंदर रेट दे रखा है हमारा बाईस रुपए का। Equity share to per share flotation cost, और मार्केट में कितने का चल रहा है? बाईस रुपए। तो कितने हो गए हमारे? चौवालीस लाख का। आगे देखते हैं सर, प्रेफरेंस शेयर है प-, पांच लाख का, और नंबर निकालने के लिए डिवाइड किससे कर दोगे? डिवाइड कर दोगे आप किससे बताओ? पांच लाख का प्रेफरेंस शेयर है, हम डिवाइड करेंगे सौ से तो पांच हजार। तो प्रेफरेंस शेयर लिख लेते हैं। कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर है सर? इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मार्केट प्राइस क्या है सर? मार्केट प्राइस कहता है प्रेफरेंस शेयर का है एक सौ बीस। कितने आ गए ये? इसके बाद आ जाते हैं प्रेफरेंस शेयर के बाद debenture, coupon rate eight percent. Debenture कहता है हमारा दस लाख सौ रुपए का, यानी दस हजार, और मार्केट ग्यारह का तो एक सौ दस का तो ग्यारह, ये आ गया। पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत। कॉस्ट तो हर किसी का निकालना ही होगा, ठीक है ना, कॉस्ट तो हर किसी का निकालना पड़ेगा।
ठीक है, कॉस्ट हर किसी का निकालना पड़ेगा। चलिए कॉस्ट निकालते हैं एक एक करके। सबसे पहले किसका निकाले, केडी का निकाल लेते हैं। रिडीमेबल वाला है तो केडी का फॉर्मूला होगा इंटरेस्ट वन माइनस में T plus redeemable value minus NP divided by two, इन सभी में RV plus NP divided by two, यहाँ टू नहीं आएगा, यहाँ एन आएगा, यहाँ पे टू नहीं आएगा, एन आएगा, इन टू में हंड्रेड। सर इंटरेस्ट आठ परसेंट है तो आठ रुपये, टैक्स है one point zero three thirty percent, plus redeemable value कितने का है, सौ, और हमने जो नेट प्रोसीड्स मिला, कहता है कि सर जो डिबेंचर कहता है फाइनेंसिंग अपॉर्चुनिटी आर, अब इसके ऊपर फ्लोटेशन कॉस्ट की बात करें तो सर फ्लोटेशन कॉस्ट कितने का है हमारा, नहीं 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 नहीं, ये सौ कैसे लिया रिडीमेबल वैल्यू, ठीक है पार पार पे, पर डिबेंचर करंट में तो मार्केट में एक सौ दस का है, हाँ तो करंट प्राइस पे तो मार्केट में पैसा आ रहा है, एक सौ दस रुपये का मार्केट में प्राइस है, ठीक है, यहाँ पे कह दिया इसने ना, कहता है सौ रुपये पर डिबेंचर है हमारा, एक डिबेंचर का सौ रुपये, ऊपर भले ही कह रहा है एक सौ दस, यहाँ कह रहा है सौ रुपये का एक डिबेंचर है जिसे बीस साल बाद हम रिडीमेबल पार करेंगे। तो सर सौ रुपये का अगर हमारा डिबेंचर है, इसके ऊपर फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करोगे चार परसेंट मतलब चार, तो कितने आ जाएगा नाइन्टी सिक्स। एन कितना है हमारा सर बीस, सौ प्लस में ninety six divided by into hundred, एक रेट हमारे पास डिटरमाइन हो जाएगा। कुछ बच्चों का डाउट हो सकता है, मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूँ कि सर ये कैसे आया, तो सौ रुपये था हमारा, चार रुपये का फ्लोटेशन कॉस्ट लग के आ गया। ये क्या आया परसेंटेज, निकालिए फटाफट।
Zero point nine one percentage लगाओगे तो फाइव पॉइंट नाइन वन आ जाएगा। तो हम सर यहाँ क्या परसेंटेज लगाने के बाद
नाइन
पहले इसको क्रॉस वेरीफाई कर लें भाई सभी जितने भी बैठे हुए हैं। कूपन रेट का मतलब इंटरेस्ट रेट को कूपन रेट भी कह देते हैं कई बार। ठीक है, श्वेता का भी जवाब आ गया, साक्षी का भी जवाब आ गया। अगला पार्ट चलते हैं, अगला केपी निकाल ले, मैं नेक्स्ट पेज पे निकाल देता हूँ। केपी की बात करते हैं। केपी में आपका डी फिर plus RV minus NP upon में N divided by RV plus NP divided by two into में हंड्रेड, ये फॉर्मूला लिख दिया। सर रेट था डिविडेंड का, देखते हैं। कूपन रेट कहता है प्रेफरेंस शेयर के आगे जो रहेगा हमारा वो रहेगा दस परसेंट, तो दस प्लस आरवी देखा जाए तो कितना था सौ माइनस नाइन्टी फाइव। सर यहाँ पे भी फ्लोटेशन कॉस्ट था, मैं लिख देता हूँ सौ माइनस में पाँच डिवाइडेड बाय एन पंद्रह, इसके डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय टू, क्या आ गया ये परसेंटेज टेन पॉइंट फाइव सिक्स। मैं देखो डायरेक्टली बता रहे हैं बच्चे तो मैं लिख रहा हूँ, बाकी आप पूरा कैलकुलेट कर लोगे। टेन पॉइंट फाइव सिक्स, तो आ जाइए टेन पॉइंट फाइव सिक्स का मतलब आ गया zero point one zero five six. ठीक है, तीन डिजिट ही ले लो, इनफ है। के ही निकाल ले, के की के ही तो आसान होता है, यही निकाल लेते हैं। के ही होता है D one plus G divided by N P. तो के ई में डी वन कितना है हमारा, कह रहा है क्वेश्चन दो रुपये। एन पी कितना है क्वेश्चन में कह रखा है कि हमारा शेयर का प्राइस जो है वो बाईस है, दो रुपये फ्लोटेशन कॉस्ट है तो बीस आ जाएगा। ग्रोथ है हमारा zero point zero five into में हंड्रेड, तो ये आ गया पंद्रह परसेंट, ये सिंपल आ गया। तो ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। अब प्रोडक्ट करिए इसका,
छः लाख साठ हज़ार।
ये आ जाएगा पचास और ग्यारह, इकसठ लाख। ये क्या आ गया छः लाख,
Six three three six zero six
Six three three six zero, पैंसठ ज़ीरो दस, टोटल करते हैं आप। Seven double eight three seven zero, ठीक है।
three seven zero.
डब्ल्यू ए सी सी निकालने का क्या तरीका होता है? सिंपल, आपको पता है डब्ल्यू ए सी सी कैसे निकाला जाए, क्वेश्चन की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन को यहाँ से थोड़ा छोटा कर देते हैं। चलिए, या कह लूँ डब्ल्यू ए सी सी, या इसको क्या बोला था, के ओ भी बोल देते हैं। तो क्या होता है, sigma product
हाँ
divided by sigma amount into hundred. Sir sigma product है seven eight eight three seven zero, sixty one lakh into में hundred, twelve point nine two percentage. ये था क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बताइए डाउट। हंड्रेड माइनस फोर क्यों लिखा है? हंड्रेड माइनस फोर कहाँ, ये सौ रुपये का फेस वैल्यू था, इस पे flotation cost, flotation cost minus हो जाता है ना आपका नेट प्रोसीड्स निकालने के लिए, एनपी निकालने के लिए। तो एनपी क्या होता है, फेस वैल्यू माइनस में फ्लोटेशन कॉस्ट। तो चार परसेंट दे रखा है क्वेश्चन में, तो सौ का चार परसेंट निकाल दिया, ठीक है, कोई दिक्कत?